Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanu IAS. And in CSAT paper 2 previous year question series, today's our topic is Syllogism. Yes, Syllogism is very important topic. Important इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अगर हम प्रीवियस ईयर का एनालिसिस करते हैं तो आप देखोगे 2014 में भी क्वेश्चन था, 2015, 16 में क्वेश्चन नहीं था, ठीक है, 17 में भी क्वेश्चन था, 19 में भी और 20 के अंदर भी क्वेश्चन था, ठीक है। That means कि we can expect a question from syllogism, या वन टू टू क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। और एक इजी टॉपिक है रीजनिंग के, तो ऑलमोस्ट ये कहिए कि सारे टॉपिक्स इजी हैं, थोड़ा सा अगर हम ध्यान दे लेते हैं तो बड़ा ही इजीली आप सारा रीजनिंग का पार्ट अटेम्प्ट करके आ सकते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर हम देखें तो स्टार्ट करें 2014 से। यस, 2014 का क्वेश्चन है। जब भी Syllogism पे बेस्ड क्वेश्चन करते हैं हम तो वेन डायग्राम की हेल्प से करते हैं या 150 के रूल से करते हैं। मैं अभी आज की क्लास के अंदर आपको वेन डायग्राम की हेल्प से आपको करवाऊंगी, ठीक है, क्योंकि वेन डायग्राम भी आपके सिलेबस में है तो वेन डायग्राम पे भी क्वेश्चन आ सकता है। तो अगर हम वेन डायग्राम से करते हैं तो वो भी आपका क्लियर हो जाएगा। ओके, तो अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहले जो आपके पास स्टेटमेंट्स गिवन है उसके बेस पे हम एक वेन डायग्राम बनाएंगे। उसके बाद में उस वेन डायग्राम के अकॉर्डिंग हम कंक्लूजन को चेक करेंगे। जो जो कंक्लूजन करेक्ट है उसके अकॉर्डिंग आप आंसर करोगे। ओके, तो देखिए क्या है, कह रहा है कि सम आईज आर ईयर्स। अब यहाँ पे क्या है, सम आईज आर ईयर, तो हम देखेंगे आईज, हम ये मान लेते हैं दिस इज आईज। अब सम कह रहा है, that means कि कुछ पार्ट आपको इंक्लूड करना है, तो ये कह रहा है कि some eyes are ears. Okay, the next next statement is some ears are lungs, some ears are lungs. अब यहाँ पे देखिए जो अपने पास में रिलेशन गिवन है वो ईयर्स और लंग्स के बीच में गिवन है। ओके, नेक्स्ट है all the lungs are hands. जब भी ऑल का आपके पास में स्टेटमेंट आती है तो जो ऑल के साथ में वेरिएबल होता है उसको हम सर्कल के अंदर इन सर्कल करते हैं in the hands circle. Okay, तो यहाँ पे अपने पास में क्या आ जाएगा, इसको हमने इसके अंदर इन सर्कल करके कर दिया हैंड्स। क्लियर। अब जब हम आते हैं कंक्लूजन पे, तो जब भी सम का कंक्लूजन दिया हुआ होता है तो वहां पे हमने देखना है कि अगर कुछ पार्ट कॉमन आ रहा है तो सम का कंक्लूजन आपका करेक्ट होगा, ठीक है। हाँ जी, अगर आल का कंक्लूजन दिया हुआ है तो हमने देखना है कि आल वाला सर्कल अंदर आना चाहिए आपका जो आउटर है उससे, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए क्या है, फर्स्ट कहता है सम हैंड्स आर आईज, कुछ हैंड्स आईज हैं। अब देखो आईज और हैंड्स, देखिए ये आईज है, यहाँ पे हैंड्स है, आप यहाँ पे देख सकते हो दोनों में कुछ कॉमन है नहीं है, नहीं है, that means कि ये आपका रॉन्ग हो गया।
ओके, यस। अब जब डेफिनेट कंक्लूजन निकालना होता है उस केस के अंदर जो आपका वेन डायग्राम है उसके अंदर आपने देखना है कि हाँ जी कहीं पे डायरेक्ट नहीं दिया हुआ, उसी के अकॉर्डिंग हमने दिया वेन डायग्राम ड्रॉ किया है यहाँ पे कि जो जो रिलेशंस गिवन थे, डायरेक्ट गिवन थे, वो वो हमने यहाँ पे इंक्लूड करे हैं। तो अब यहाँ पे यही कह रहा है कि सम हैंड्स आर आईज, तो हैंड्स यहाँ पे है, आईज यहाँ पे है, दोनों दूर दूर है, दोनों में देखो कुछ भी कॉमन नहीं है, तो क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। ओके यस, अगर यहाँ पे पॉसिबिलिटी होती, अगर यहीं पे हो जाता some hands are eyes is a possibility, उस केस में आप इसको ट्रू कर देते क्योंकि पॉसिबिलिटी का केस तो बन रहा है आपका, बट डायरेक्ट नहीं है। ओके यस, नेक्स्ट है सम हैंड्स आर ईयर्स। अब यहाँ पे देखो हैंड्स कहाँ पे है, ये हैंड्स है और ये ईयर्स है। हैंड्स और ईयर के अंदर ये वाला पार्ट देखो दोनों में कॉमन है, कॉमन है, दैट मीन्स कि ये क्या हो गया हमारे पास, true. Okay, next is some lungs are eyes. अब देखिए लंग्स यहाँ पे है, आईज यहाँ पे है, दोनों में कुछ कॉमन है नहीं है, दैट मीन्स कि ये भी हमारे पास में रॉन्ग है। ओके, फोर्थ कंक्लूजन क्या है, no hand is eyes, no hand is eyes. अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है कि नो हैंड इज आईज, कोई भी हैंड आई नहीं है, कोई भी हैंड आईज नहीं है। तो अब यहाँ पे देखिए आईज ये है, हैंड्स ये है, डायरेक्ट नहीं बन रहा, दैट मीन दोनों दूर दूर है, वी कांट से कि है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास में क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। एंड ऑलवेज रिमेंबर कि अगर आपकी स्टेटमेंट्स पॉजिटिव है तो कंक्लूजन कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। यस क्लियर, हाँ जी। अगर ये पॉसिबिलिटी का केस होता, in that case you can say कि हाँ जी हो सकता है, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, ठीक है। दैट मीन्स कि क्या हो गया, ये रॉन्ग हो गया। तो अब अपने पास में और देखते हैं कि क्या दिए हुए ऑप्शंस। ऑप्शन के अंदर हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि सेकंड ट्रू है, तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन जो है आपकी क्या, only second follows, this will be true. Okay yes, so let us move to the next one. Next question है स्क्रीन पे देखिए क्या है, कह रहा है consider the following statements followed by two conclusion, there are two statements and two conclusion. Okay now क्या है देखते हैं, कह रहा है some man are great, some man are great, some man, ये हमारा मैन है और this is great. Okay done. अब देखिए नेक्स्ट है some man are wise, some man are wise. Okay, अब यहाँ पे देखिए अपने पास में क्या है conclusion, mans are either great और वाइज। कह रहा मैन या तो ग्रेट है या तो वाइज है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इजीली कि यहाँ पे अपने पास में ये वाला जो पार्ट है, कौन सा, ये जो पार्ट है, हाँ जी, अब ये पार्ट है, इस पार्ट के बारे में मुझे कुछ नहीं पता, कुछ नहीं पता कि ये जो पार्ट है मैन का, this can be wise और not, this can be great और नॉट, नहीं पता। तो हम यहाँ पे कैसे कह सकते हैं कि मैन are either great और wise, because we don't know anything about this part. Okay, so यहाँ पे अपने पास में क्या आ जाएगा, फर्स्ट रॉन्ग हो जाएगा। अब बात करते हैं सेकंड कंक्लूजन की। अब यहाँ पे क्या है, some man are neither great nor wise. कुछ मैन ये जो है कह रहे हैं कि these are neither great nor wise, ना तो ग्रेट है ना तो वाइज है। अब यहाँ पे देखिए, अगर हम इसका पॉसिबिलिटी डायग्राम बनाएं तो ये ऐसे भी तो हो सकता है। वहां पे हमारे पास में ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट है, ये अपने पास में क्या है कि ग्रेट भी हो सकता है, वाइज भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास में क्या आ जाएगा, ये वाला भी रॉन्ग हो जाएगा, because यहाँ पे जो ये वाला पार्ट है इसके बारे में हमें कुछ भी नहीं पता कि हाँ जी ये हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। अगर मैं नहीं कहूँ तो हो भी सकता है, ठीक है। तो इसलिए क्या हो जाएगा हमारे पास में, दोनों के दोनों रॉन्ग है, दोनों रॉन्ग है तो अपने पास में क्या आ जाएगा, neither of the conclusion is valid. So option D will be correct answer. हाँ जी, क्लियर है सभी को? So let us move to the next one. Next question देखिए स्क्रीन पे, 2017 का क्वेश्चन। अब यहाँ पे देखिए क्या है, कह रहा है एग्जामिन द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। कुछ स्टेटमेंट्स हमारे पास में गिवन है, उनको एग्जामिन करना है। क्या है, all the colours are pleasant. क्या कह रहा है, all the colours are pleasant, इसका बन गया, ठीक है। दूसरे के अंदर है some colours are pleasant, some colours are pleasant, done. Third है no colour is pleasant, no colour, yes ये थर्ड का है, क्या कह रहा है, no colour is pleasant, done. और हमारे पास में फोर्थ है statement, some colours are not pleasant, some colours, some colours, ये पूरा कलर्स है। अब इसके अंदर से कह रहा है कुछ कलर्स प्लीजेंट नहीं है, डन। चार स्टेटमेंट्स हैं। अब इनको हमने एग्जामिन कर लिया। अब आगे हमारे पास में क्वेश्चन क्या है हम वो देखते हैं। क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, given that statement four is true, correct. जो ये स्टेटमेंट है ना ये ट्रू है, औरों का हमें नहीं पता बट ये ट्रू है। कह रहा what can be definitely concluded, definitely कहा है इसने, ध्यान से देखिए, डेफिनेटली क्या कंक्लूड कर सकते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। देखिए अब अगर यहाँ से मैं फर्स्ट स्टेटमेंट की बात करूँ तो all the colours are pleasant. अब यहाँ पे देखो सारे के सारे कलर्स प्लीजेंट हो सकते हैं, नहीं हो सकते, because given है कि ये वाला जो पार्ट है some colours are not pleasant, तो पहले वाला रॉन्ग हो गया अपना।
डन। सेकंड है some colours are pleasant, some colours are pleasant. अब हमें गिवन है कि some colours are not pleasant and we don't know about this part. अब यहाँ पे जो हमारे पास में ये वाला जो पार्ट है इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, this is pleasant और नॉट। ओके, तो यहाँ पे ये वाली जो है स्टेटमेंट ये भी डेफिनेट ट्रू नहीं होती, ये हमारे पास में क्या है, पॉसिबिलिटी हो सकती है, बट यहाँ पे क्या है, डेफिनेट कंक्लूड का है उसने, सो ये भी रॉन्ग हो जाएगा। थर्ड के अंदर क्या है हमारे पास में, no colour is pleasant, no colour is pleasant. अब यहाँ पे देखिए जो थर्ड स्टेटमेंट कहता है, कहता है no colour is pleasant, no colour is pleasant, ठीक है। अब अगेन ये वाला जो पार्ट है हमारा कलर का, इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते कि कोई भी कलर प्लीजेंट है या नहीं है, नहीं कह सकते। That means कि अगर हम वैसे देखें तो ये वाली भी हमारी रॉन्ग हो जाती है। डन, यस। अब यहाँ पे हमारे पास में ऑप्शंस क्या दी हुई है, कहता one and two are true. अब हम यहाँ पे देख रहे हैं one and two are false, that means कि रॉन्ग हो गया। थ्री is true, three भी फॉल्स है। Two is false, two is false. अब जो सेकंड वाली है हमारे पास में, यहाँ पे कह रहा था सम कलर्स आर प्लीजेंट, तो ये हमने यहाँ पे रॉन्ग किया है कि सम कलर्स आर प्लीजेंट. अब इसको हमने रॉन्ग क्या किया है कि यहाँ पे अगर मैं डेफिनेटली कहूँ कि हाँ जी सम कलर्स आर प्लीजेंट, अभी मैंने आपको बताया कि ये जो ब्लू वाला पार्ट है इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, पॉसिबिलिटी है इस केस के अंदर, पॉसिबिलिटी का केस है, ठीक है। We can't say definitely, definitely नहीं कंक्लूड कर सकते, तो यहाँ पे ये भी हमारे पास में रॉन्ग हो गया। डन। दूसरा फोर्थ कह रहा one is false, one is false, ठीक है। तो यहाँ पे वन है हमारे पास में, क्या है कि वन इज फॉल्स, तो वन क्या कहता हमारे पास में कि all the colours are pleasant, ये हमारे पास में डेफिनेट फॉल्स है। डेफिनेट फॉल्स क्यों है? हाँ जी, ये हमारे पास पॉसिबिलिटी का केस था, ये हमारे पास में दोनों केसेस क्या बन रहे थे, पॉसिबिलिटी केस बन रहे थे। बट यहाँ पे ये देखिए कह रहा है कि all the colours are pleasant, और यहाँ पे क्या कह रहा है कि कुछ प्लीजेंट नहीं है, तो हमें पता है कि कुछ प्लीजेंट नहीं है तो सारे के सारे प्लीजेंट नहीं हो सकते, ठीक है ना। तो ये हमारे पास में कंफर्म है कि ये फॉल्स होगा, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, one is false will be the correct answer, because definitely का है, इस चीज का ध्यान रखना है। ओके, यस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन 2019 का क्वेश्चन है। क्या है क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे है हमारे पास में statements, some rats are cats, some rats are cats, done. अब उसके बाद में some cats are dogs, some cats are dogs, some cats are dogs, clear. उसके बाद है no dog is a cow, no dog is a cow, yes, ये गिवन है हमारे पास, बिल्कुल क्लियर है। अब कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन है नो काउ इज कैट। अब देखिए काउ कहाँ है हमारे पास में, ये है। कैट कहाँ पे है, ये है। अब यहाँ पे इसने क्या कहा है, no cow is a cat, कोई भी काउ कैट नहीं है। अब यहाँ पे देखो ये वाला जो पार्ट है हमारे पास में, हाँ जी, ये जो पार्ट है ये पार्ट डॉग का भी है और कैट का भी है, डन। और उस यहाँ पे हमारे पास में स्टेटमेंट में है no dog is cow, that means कि ये वाला जो पार्ट है ये काउ नहीं है, काउ ये वाला पार्ट नहीं हो सकता। बट जो ये बाकी का पार्ट है हमारा, हाँ जी, जो बाकी पार्ट है ये वाला पार्ट, इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। तो ये क्या हो गया हमारे पास में, रोंग हो गया। नेक्स्ट है no dog is a rat, no dog is a rat. अब देखिए यहाँ पे ये डॉग है, ये रैट है, दोनों दूर दूर है, हमें कोई रिलेशन नहीं पता दोनों का, ठीक है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, अगेन पॉसिबिलिटी केस है, डेफिनेटली रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। हाँ जी, नेक्स्ट है some cat are rat, some cats are rat. Here you can see कि ये वाला जो पार्ट है कैट और रैट दोनों में कॉमन है, that means this will be true. तो ये अपने पास में थर्ड ट्रू हो जाएगा। तो आंसर क्या आ जाएगा, some cats are rat is true, that means कि ओनली थर्ड इज ट्रू। हाँ जी, clear? Yes. So let us move to the next one. Next question है स्क्रीन पे, देखिए क्या है। अब ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप नंबर सिस्टम के अंडर भी ले सकते हो, ठीक है, इसको हम सिलोग्स के अंदर भी ले सकते हैं, ठीक है। बट यहाँ पे लॉजिक नंबर सिस्टम का यूज हो रहा है, बट मैंने यहाँ पे इस क्वेश्चन को ले लिया है क्योंकि यहाँ पे कंसेप्ट नंबर सिस्टम का यूज हो रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे डिविजिबल वर्ड यूज हो गया है, ठीक है, दैट मीन्स कि you should know the divisibility rule. अब यहाँ पे क्या है, all the numbers are divisible by two, सारे नंबर्स जो कि टू से डिविजिबल है, सारे नंबर जो कि टू से डिविजिबल है, दैट मीन्स कि टू फोर सिक्स एट, ठीक है ना। हाँ जी, क्या कह रहा है कि all the numbers are divisible by two, ये ले रहा है वो। दूसरा है all the numbers are divisible by three, सारे के सारे नंबर्स जो कि थ्री से भी डिविजिबल है, तो थ्री से डिविजिबल है थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व, इसको अगर हम लेके चले टेन ट्वेल्व, तो अब दोनों स्टेटमेंट्स हमारी ट्रू है, दैट मीन्स कि we will take these numbers जो दोनों में कॉमन है, इसी तरह से फर्दर हम लेंगे। डन। अब कंक्लूजन क्या है यहाँ पे देखो, कंक्लूजन है first, all the numbers are divisible by 6। तो यहाँ पे देखो दोनों नंबर्स क्या है, 6 से डिविजिबल है। वैसे भी डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 6 क्या कहता है, the numbers which are divisible by 2 and 3 will be divisible by 6। तो यहाँ पे अपने पास में फर्स्ट ट्रू हो जाएगा। डन। दूसरा है कि all the numbers are divisible by 4। अब यहाँ पे ये जो नंबर्स जो हमने इंक्लूड करे हैं, this is not divisible by 4, ये 4 से डिविजिबल नहीं है। दैट मीन्स कि वो नंबर जो कि 2 और 3 से डिविजिबल है सारे के सारे, वो 4 से भी डिविजिबल होंगे। तो ये अपने पास में क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। हाँ, अगर यहीं पे होता सम नंबर्स, ऑल की जगह पे क्या आ जाता some, that in that case this will become true. Done. But अभी क्या है, ये ऑल है तो क्या हो जाएगा, wrong. So conclusion 1 follows only. Point clear है। अगर यहाँ पे ऑल की जगह पे सम होता तो ये ट्रू हो जाता, बट यहाँ पे क्या है हमारे पास में ऑल है इसलिए रॉन्ग है। डन। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, देखिए क्या है। अगेन 2020 का क्वेश्चन है। Yes, what is the question? Question है हमारे पास में, स्टेटमेंट है all the cats are dogs, all the cats are dogs means cat का सर्कल हमारा इन सर्कल होगा डॉग के सर्कल के अंदर। डन। नेक्स्ट क्या है हमारे पास में statement, all the cats are blacks, all the cats are blacks. अब देखो यहाँ पे कैट और ब्लैक का रिलेशन दिया हुआ है, तो अब यहाँ पे जो मैं ब्लैक वाला है, yes, all the cats are black, मैं इसको ऐसे भी कर सकती हूँ, ठीक है, डन। और दूसरा हम इसको कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे देखिए ये हो गया कैट, कैट के अंदर हमारे पास में कैट है डॉग के अंदर, और यहाँ पे जो ब्लैक है, ब्लैक का लिए क्या कहा है, all the cats are black. तो अगर इसका पॉसिबिलिटी जो डायग्राम बनता है, पॉसिबिलिटी डायग्राम के अंदर हम इसको कैसे बना सकते हैं, कैट को ही अंदर लेना है, हम ब्लैक को बाहर भी ले सकते हैं। डन। अब यहाँ पे जो पॉइंट है, पॉइंट क्या है, देखो पॉइंट यहाँ पे क्या कह रहा है कि all the dogs are black, सारे के सारे डॉग ब्लैक हैं। हाँ जी, अब यहाँ पे आप अगर मैं ये वाला डायग्राम देखती हूँ तो उसके अंदर देखो जो ये वाला पार्ट है हमारे पास में, ये तो ब्लैक नहीं है, नहीं है, ठीक है, दैट मीन्स कि डेफिनेट नहीं है। अगर हाँ हम इसके अंदर देखें तो ये ट्रू हो जाएगा, ठीक है, बट इसके अंदर ये हमारे पास में क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। All the dogs are black ये कह रहे हैं, तो अगर हम इसको देखते हैं पॉसिबिलिटी डायग्राम को तो ट्रू है, अगर हम डेफिनेट देखते हैं तो रॉन्ग है, तो क्या आ जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। यस, ध्यान से समझ लो इस पॉइंट को। अगर यहीं पे अपने पास में होता all the dogs are black is a possibility, उस केस में हम क्या कहते हैं कि हाँ ये ट्रू है, हो सकता है, ठीक है। बट यहाँ पे अगर पॉसिबिलिटी वर्ड नहीं यूज किया हुआ, इन दैट मीन्स व्हाट कि हमें डेफिनेट चाहिए, किसी भी केस के अंदर हमारी स्टेटमेंट गलत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे इसके अंदर हमारी स्टेटमेंट रॉन्ग हो रही है तो क्या आएगा, ये हमारे पास में कंक्लूजन रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। दूसरा, some dogs are not black, कह रहा कुछ डॉग ब्लैक नहीं है। अब अगर मैं ये वाला देखती हूँ, हाँ जी, अगर हम इसके अकॉर्डिंग देखते हैं तो वैसे भी तो हमारे पास में दो स्टेटमेंट अगर पॉजिटिव है तो नेगेटिव कंक्लूजन हो ही नहीं सकता, तो ये रॉन्ग हो गया, ठीक है। दूसरा, अगर हम इसका पॉसिबिलिटी डायग्राम देखते हैं तो यहाँ पे कह रहा है कि some dogs are not black, अब यहाँ पे आप देख रहे हो सारे के सारे डॉग्स ब्लैक है, ठीक है। तो ये भी पॉसिबिलिटी केस तो बनता है, बट वैसे हमारे पास में क्या हो जाएगा, डेफिनेट केस के अंदर रॉन्ग हो जाएगा। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास में, neither conclusion one nor conclusion two follows. Okay, yes, so let us see the next question. अभी मैं अभी जो हमने क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं वो सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस थे, ठीक है। अभी मैं कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके साथ में डिस्कस कर रही हूँ, क्योंकि इस सीरीज के अंदर हमने आपसे प्रॉमिस किया है कि मिनिमम हर एक क्लास के अंदर टेन क्वेश्चंस तो होंगे ही होंगे, ठीक है। टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चन हम क्लास के अंदर डिस्कस करते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट और क्वेश्चन है जो कि बाकी किसी एग्जाम में आए हुए हैं, ठीक है, किसी न किसी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं, तो अभी इनको हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या है, कह रहा है कि तीन स्टेटमेंट्स गिवन है और आपके पास में कुछ कंक्लूजन भी गिवन है। तो अगेन सबसे पहले क्या करेंगे, हम वेन डायग्राम ड्रॉ करते हैं। क्या कह रहा है, कहता है कि all the locks are keys, all the locks are keys, okay, yes. Next है आपके पास में all the keys are bats, all the keys are bats, ये कीज है, are bats, okay. Next statement क्या है, some watches are bats, bat और वॉचेस का रिलेशन गिवन है कि some watches are bats, okay, yes. If initials are not matching in that case आप सिर्फ इनिशियल्स ले सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। हाँ जी, अगर दो वर्ड्स के इनिशियल्स मैच हो रहे हैं तो उस केस में आप पूरा ले लो, सो that कि कंफ्यूजन ना रहे, ओके। अब यहाँ पे देखिए क्या है, कह रहा सम बैट्स आर लॉक्स, अब ये बैट है, ये लॉक है। अब देखिए ये वाला जो पार्ट है लॉक वाला, ये तो लॉक के अंदर तो है ही है, बैट के अंदर भी है, दैट मीन्स कि सम का केस क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा।
डन। नेक्स्ट है सम वॉचेज आर कीज। अब ये वॉचेज है, ये कीज है, ये वॉचेज है और ये कीज है। अब देखो वॉचेज और कीज के बीच में तो हमारे पास कोई भी रिलेशन नहीं है, दैट मीन्स हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, पॉसिबिलिटी केस बन रहा है, डेफिनेट केस नहीं बन रहा है, और हमें यहाँ पे डेफिनेट आंसर करना है, तो ये क्या हो गया हमारे पास में, रॉन्ग हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है all the keys are locks, all the keys are locks. तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि कीज लॉक्स हैं, देखो यहाँ पे all the keys are locks, हाँ जी नहीं है। यहाँ पे अगर होता सम कीज आर लॉक्स तो हम क्या कर देते कि ट्रू है, बट यहाँ पे क्या कह रहे हैं all the keys are locks. तो ये वाला जो हमारे पास में पार्ट है की का, देखो इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते। डन, तो ये भी क्या हो गया हमारे पास में, रॉन्ग हो गया। सो आंसर क्या आ जाएगा, some bat are lock, this will be the correct answer, so only one correct. हाँ जी बिल्कुल क्लियर है सभी को? यस। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट आता है then you can comment in the comment section, okay. Yes, अगर आप लोगों को लगता है कि लेक्चर आप लोगों के लिए कुछ बेनिफिशियल है then share with your friends, okay. Yes, जरूर शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ अगर आप लोगों को लगता है कि हाँ जी बेनिफिशियल है, और मुझे लगता है कि हाँ जी ये लेक्चर आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है, ओके। क्योंकि यहाँ पे मैं क्वेश्चन तो करवा ही रही हूँ, साथ में मेरी कोशिश ये रहती है कि आप लोगों का कंसेप्ट यहीं पे क्लियर हो जाए, सो that अगर कुछ भी इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो आप डेफिनेटली उसको कर लें। Yes, definitely, not possibility, okay. Yes, तो ये पॉइंट हमारा क्लियर हो गया कि यहाँ पे अपने पास में नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए कह रहा है some dogs are birds, some dogs are birds, some dogs are birds, ये आल का केस बन गया, सॉरी सम है हमारे पास में, क्या कह रहे हैं some dogs are birds, not all the dogs are birds, some dogs are birds, some है यहाँ पे, ठीक है। आगे all the fishes are dog, all the fishes are dog, that means कि जो फिशेस का सर्कल है वो किसके अंदर बनेगा, डॉग के अंदर बनेगा। डन। अब उसके बाद है some dogs are not tail, कुछ डॉग टेल नहीं है, तो हम ये मान लेते हैं कि ये वाला जो पार्ट है हमारे पास में ये टेल नहीं है। बिल्कुल क्लियर है पॉइंट? हाँ जी। अब यहाँ पे देखिए कंक्लूजन्स क्या है। फर्स्ट कंक्लूजन है सम डॉग्स आर टेल। हाँ जी, अब क्वेश्चन के अंदर हमारी जो स्टेटमेंट थी, स्टेटमेंट में गिवन था कि कुछ डॉग टेल नहीं है, बट ये जो बाकी का पार्ट है इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते।
हाँ जी, ये हमारे पास में जो बाकी पार्ट है कितना, इतना, इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते। यहाँ पे ये जरूर है कि इतना पार्ट टेल नहीं है, ये वाला पार्ट टेल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। दैट मीन्स कि ये क्या हो गया हमारे पास में, रॉन्ग। ओके, यस, आगे क्वेश्चन में क्या गिवन है देखिए। यस, आगे है देखिए क्वेश्चन में क्या गिवन है। कह रहा है कि if all the dogs are birds, if all the dogs are birds then some fishes are birds. अब अगर इफ का केस आ जाता है आपके पास में, तो उस केस में हमने क्या करना है कि जो हमारे पास में पहले से स्टेटमेंट हो रही दे रखी है उसको ओवरलैप कर रही है हमारी ये वाली स्टेटमेंट। दैट मीन्स कि अब हमें ये वाली स्टेटमेंट कंसीडर करनी है to answer this part. Okay, तो अब यहाँ पे क्या करें, if all the dogs are birds, that means कि ये जो डॉग वाला पार्ट है मेरा, ये सारे का सारा क्या है, बर्ड्स हो जाता है। ये ये कहा है इसने। ओके, कह रहा है ऑल द, सारा रब हो गया। एक मिनट दोबारा से बनाते हैं। ये देखिए क्या था, सम डॉग्स आर बर्ड्स, हमारे पास था सम डॉग्स आर बर्ड्स, ठीक है। उसके बाद था all fishes are dogs, all fishes are dogs. उसके बाद था some dogs are not tail, some dogs are not tail. Okay, यही था। अभी हमारे पास में क्या है कि पहला कंक्लूजन रॉन्ग हो चुका है। Second, if all the dogs are birds, कह रहे कि ये जो डॉग्स वाला हमारा पार्ट है, अगर ये सारे का सारा बर्ड्स हो जाता है, बर्ड्स हो जाता है, दैट मीन्स कि हम इसको ये कंसिडर कर रहे हैं ना कि ये वाला, ठीक है, ये क्या हो गया, बर्ड्स हो जाता है। तो उस केस के अंदर क्या कह रहा है कि बताओ कि सम फिशेज आर बर्ड्स, तो कुछ फिशेज बर्ड्स हो जाएंगी, तो यहाँ पे जो फिशेज वाला पार्ट है वो भी इसके अंदर ही आ जाएगा। अगर डॉग वाला पार्ट बर्ड के अंदर आ रहा है तो फिशेज वाला पार्ट भी उसके अंदर ही इंक्लूडेड है। दैट मीन्स कि सम का केस ट्रू हो गया। जो ये वाला पार्ट है अब ये दोनों में कॉमन हो गया, दैट मीन्स क्या हो गया, ये ट्रू है। ओके, नेक्स्ट है if all the dogs are birds then some birds are not tail. कह रहा है कि अगर सारे के सारे डॉग्स बर्ड्स है, दैट मीन्स कि ये वाला केस है। अब कह रहा है कि इसके अंदर से कुछ टेल नहीं है, तो अब ऑब्वियसली अगर हम यहाँ पे इस पूरे को बर्ड्स मान रहे हैं, दैट मीन्स कि ये वाला जो पार्ट है ये भी बर्ड्स होगा, और ये वाला पार्ट हमें पता है कि टेल नहीं है, दैट मीन्स कि some birds are not tail, यही तो दिया हुआ है। ये भी क्या हो गया हमारे पास में, ट्रू हो गया। सो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड एंड थर्ड ट्रू हो जाएगा, only second and third. Point clear है? हाँ जी, अगर आपके पास में इफ का केस है तो एक तरह से आप ये कह रहे हो कि पिछले वाला भूल जाओ, ये आपके पास में नया डायग्राम बन गया।
Done, yes. So next देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, देखिए क्या है। तो थ्री स्टेटमेंट्स गिवन है और कंक्लूजन्स गिवन है आपके पास में। क्या है? Some seeds are flower, some seeds are flower, these are seeds are flower, okay, this is given. आगे all the flowers are tree, all the flowers are tree, done. Next only tree are leaves. हाँ जी, अब ये स्टेटमेंट ध्यान से समझेंगे। जब भी ओनली का केस आता है उस केस में क्या होता है, only A is B means all B are A's. तो यहाँ पे क्या है, only tree are leaves, that means what, all leaves are tree. हाँ जी, नोट डाउन कर लो ये वाला पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कई बार स्टेटमेंट इस तरह से आ जाती है, फिर हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना किसी ने भी। क्या है, only tree are leaves means what, all the leaves are trees, all the leaves are trees, that means कि जो लीव्स है वो इसके अंदर हम ड्रॉ करेंगे। डन, हाँ जी बिल्कुल क्लियर है। अब देखिए क्या है, all the leaves are tree, सारी की सारी लीव्स क्या है, ट्री है। हाँ जी हमें दिखाई दे रहा है सारी की सारी लीव्स ट्री है। साथ में क्या कहा है, as well as flower is a possibility, कह रहा है कि फ्लावर भी है, ये पॉसिबिलिटी। अब देखो अगर यहाँ पे पॉसिबिलिटी वर्ड ना होता तो फ्लावर ये नहीं है। हम यहाँ से देख रहे हैं लीव्स और फ्लावर्स नहीं है क्योंकि लीव्स और फ्लावर का डायरेक्ट रिलेशन नहीं दिया हुआ। बट अगर मैं इसको पॉसिबिलिटी यहाँ पे दी हुई है तो पॉसिबिलिटी ये भी तो कहती है आपकी, देखो अगर मैं यहाँ पे लीव को ड्रॉ कर देती हूँ तो अब देखो अभी भी तो मेरी स्टेटमेंट सही है, all the leaves are tree, all the leaves are tree, done. तो पॉसिबिलिटी के केस में क्या हो जाता है हमारे पास में, ट्रू हो जाता है। हाँ जी बिल्कुल क्लियर है। नेक्स्ट देखिए कह रहा है some trees some seeds which are flower are also tree. Some seeds, जो सीड्स फ्लावर है, अब सीड्स और फ्लावर ये वाला जो पार्ट है हमारे पास में, this is common between seeds and flower, means here we are talking about this part. Okay, कह रहा कि some seeds which are flower are also tree, तो कहता है वो ट्री भी होगा, तो ऑब्वियसली ये वाला जो पार्ट है ये हमारा ट्री के अंदर भी आ रहा है। यहाँ पे आप देखिए ये वाला जो मेरा पार्ट है ये ट्री में भी तो इंक्लूड हो रहा है, है ना। तो यहाँ पे अपने पास में क्या हो जाएगा, ये भी ट्रू हो जाएगा। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास में, both the conclusions are follow, both conclusion follows. Okay clear, yes. So let us move to the next one. Next देखिए क्या है, yes, three statements are given follow by conclusion, कुछ कंक्लूजन गिवन है, अगेन आपके पास में स्टेटमेंट्स गिवन है। ओके, तो अब यहाँ पे देखिए क्या है, some desk are chair, some chairs are pen, some pens are drawers. हाँ जी खुद से ट्राई करेंगे सभी।
अगर आप लोगों को लगता है कि हाँ जी जो क्वेश्चंस हम कर रहे हैं प्रीवियस ईयर की हमारी पूरी सीरीज है, ठीक है ना, पूरी सीरीज है, अगर आप चाहते हो कि सारे पूरे के पूरे सारे के सारे सीरीज के क्वेश्चंस आप लोगों को अवेलेबल हो जाए एक ही प्लेटफॉर्म के under with test and PDF, हर एक के साथ में प्रैक्टिस। अब जैसे ये हमने दस क्वेश्चन करे, इसके साथ में ही आपको टेस्ट भी मिल जाए ट्वेंटी क्वेश्चंस का, तो आपके साथ साथ प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। तो ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट एक कोर्स है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से इस कोर्स को अवेल कर सकते हो, ठीक है ना। तो उस केस के अंदर क्या है कि आपको सभी के सभी questions with topic, yes topic wise मैं करवा रही हूँ आप लोगों को प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, तो आपको सारे के सारे एक ही प्लेटफॉर्म के अंडर मिल जाएंगे और सभी के साथ में टेस्ट भी अटैच है और पीडीएफ भी अटैच है, ओके। तो अगर आप लोगों को कहीं पे भी कुछ भी प्रॉब्लम आती है, even you can tell in the comment section, comment section में आप बता सकते हो। इवन अगर किसी टेस्ट में के क्वेश्चन में भी प्रॉब्लम आती है then you can also ask for that, okay. Yes, तो हो गया क्वेश्चन, आई होप सभी का हो गया होगा। देखते हैं अब क्या है, some desk are chair, some desk are chair, some desk are chair. Yes, यहाँ पे अपने पास में एक डेस्क है, एक ड्रॉर है, तो हम पूरा ही लिख लेते हैं इसको। This is desk, some desk are chair, okay, some chair are pen, some chair are pen, okay, some pens are drawers, some pens are drawers. Yes, this is given. अब देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन के अंदर कंक्लूजन क्या है, कह रहा at least some drawers are desk, कुछ तो ड्रॉर डेस्क होंगे ही होंगे, ये कह रहा है। डेफिनेट कंक्लूजन पूछा इसने। अब यहाँ पे देखो डेस्क यहाँ पे है, ड्रॉर यहाँ पे। अब यहाँ पे हमने देखा कि जरूरी तो नहीं है ये इतनी दूर दूर है दोनों के दोनों, तो यहाँ पे तो हमें कुछ भी कॉमन नहीं नजर आ रहा, that means कि ये क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। हाँ, पॉसिबिलिटी अगर यहाँ पे होती, इवन अगेन ये ट्रू हो सकता था, बट ये ट्रू भी हो सकता है, फॉल्स भी हो सकता है, हमारे पास में कोई डेफिनेट आंसर नहीं है कि हाँ जी कुछ होंगे ही होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास में ये क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। नेक्स्ट देखिए, there is a possibility that all the drawers are chair. कह रहा है कि यहाँ पे अपने पास में पॉसिबिलिटी है, क्या पॉसिबिलिटी है, all the drawers are chair. अब यहाँ पे देखिए ड्रॉर यहाँ पे है, चेयर यहाँ पे, दोनों दूर दूर है। जब भी इस तरह का केस बनता है कि हाँ जी दो आपके वेरिएबल्स हैं और उनके बीच में आपको कोई रिलेशन नहीं पता, you don't know anything about that, in that case कुछ भी पॉसिबल हो सकता है। ये भी हो सकता है कि हाँ जी अपने पास में आ, सारे के सारे ड्रॉर चेयर हो, सारी चेयर ड्रॉर हो, कुछ चेयर ड्रॉर हो, कुछ ड्रॉर चेयर है, जब दूर दूर है तो हमें क्या पता, ठीक है। तो उस केस के अंदर पॉसिबिलिटी जो है अपनी क्या हो जाती है, ट्रू हो जाती है। तो यहाँ पे क्या करें, there is a possibility that all the drawers are chair, सारे के सारे ड्रॉर्स है। अब देखो अगर मान लीजिए मैं ये जो ड्रॉर है इसको मैं इसकी बजाय यहाँ पे इधर हम ड्रॉ कर देते तो ये बन जाता ना, पॉसिबिलिटी डायग्राम क्या था हमारे पास में, सम पेन्स आर ड्रॉर, तो यहाँ पे हमारे पास में सम पेन्स ड्रॉर बन रहे, अगर हम इसको ड्रॉर बना देते तो पॉसिबिलिटी का केस तो बन रहा है, ठीक है, तो पॉसिबिलिटी का केस बन रहा है तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ट्रू हो जाएगा। Okay, no drawer is a chair, यहाँ पे ड्रॉर ये है, चेयर यहाँ पे कह रहा है कि कोई भी ड्रॉर चेयर नहीं है, तो ऑब्वियसली अगेन हमें दोनों के बारे में कुछ भी नहीं पता, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास में, रॉन्ग हो जाएगा, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। सो, सिर्फ जो सेकंड कंक्लूजन है वो हमारा ट्रू है, तो आंसर क्या आ जाएगा, only two follows, only two follows. Okay, clear है? हाँ जी, तो अपना जो डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स अवेलेबल, अगर किसी भी स्टूडेंट को कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करेंगे। Okay, so it was all for today, thank you so much.